जुआ नि का पप्रेज्थ करेंगे तक हमें करेंगे के आज हमारे वोकिट 7 तक प्रिलाई और आज हम स्टार्ट कर वे हैं क्वेस्ट नंबर 8 से पहले हमें क्वेस्ट 7 तक तक चुके हैं आज हम आज आज मिश्ट 7 का क्वेस्ट 9 एट कर देखें चलिए, स्टार्ट करते हैं, question number 8 है, why are the rivers of southern plant to seasonal? इसका मतलब है कि, जो southern state to की नदियां है, rivers means नदियां होती है, वो seasonal क्यों है? क्यों कहा लाता है वो seasonal? तो answer है, because all these rivers are then fed and not small fed, बतलब जो यहां की प्लेट्यूरीचन की सारी नदियां है, वो बारिस के पानी से भरती है, न की बरब के पानी से, हना? तो बारिस के पानी से भरेगी, तो seasonal होगी, क्योंकि जब मौसम कैसे आएगा, बरसार पर मौसम रहेगा, तो नदियां कैसे होगी? पूरी भरी भरी होगी, लेकिन जब दर्मी कमोसम आएगा, तो क्यों जाएगी? वो सूप जाएगी, लेकिन जो प्रोफेड वाली रिवर्स होती है, उसमें साग बर पानी रहता है, जैसे कि गंगा यह कैसे नदियां है, स्मोफेड वाली है, मतलब बार पेडल से बनती है, गंगा वहां से आती है, लेकिन जो यह नदियां है, सदन प्रेट्व वाली, यह नदियां कैसे होती है, सीजनल, सीजनल मतलब पानी रहता है, और दूसरे सीजनल में सूफ जाती है, गर्मी में, बरसात में पानी बढ़ जाता है, इसलिए इसको सीजनल बोलते है, समझ्या प्रेट्व की नदियां होती है, सादन प्रेट्व की नदियां होती है, सादन प्रेट्व की नदियां होती है, सादन प्रेट्व की नदियां साओ पाली, वह सीजनल की होती है, उनको सीजनल की क्यों कहा जाता है, तो क्यूंकि विकॉज और वह साही नदियां होती है, और पार पारेंट से नहीं बढ़ती है कि इसलिब को क्या होते हैं को नीच्ट में हो इसलिब को डोगा सिर्श लेक्ट टो जो इसलिब करते हैं परना किस तरक पड़ता को तो तो गहि है उन्हा फंज में ऑ इस न्हां यहां पर दीच है यह लोड़ आप Jewelin ISK yes तो इन दोनों के बीच है क्या पढ़ता है? Western Coastal मतलब यह वाला पार्ट पढ़ता है Western Coastal Plane अर्याइज लिए है और Western घाटी है इन दोनों के बीच में पढ़ता है Question क्या था? Where do the Western Coastal Plane लाइज लाइज वेस्टन कोस्टर प्रेंज कहा क्या पढ़ता है? The Western Coastal Plane लाइज वेस्टन घाट लाइज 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 लेकर अर्याईज लेकर सब्सें लेकर लाइज लाइज लेकर लोगेश्टन कोस्टर प्रेंज कोश्टर प्रेंज है समझने लाइज क्या पढ़ता है आपनों बहुत अच्छे से अगर आपने बड़ा होगा तो कोई दीशक्तिया है नेक्स्ट है तेन वाला पॉशन देखिए वाट इस दा साधन मोस्ट पॉइंट ऑफ इंडिया मतलब इंडिया का जो साउब और सबसे लास्ट वाल पार्ट कुल सा है आपको यही एक सब्दिया करना है बागी साना कोईशन अगर इसमें जलासी भी गल्दी होगी तो पूरा आंसर करो तो क्या करें आप इसके से इवंट ने देखा है बहुत आरे बच्चों ने गावज लिखा है अब उसमें पॉसबल ही होता है सब को आंचा देना तो एक बार फिर से आप लोग चेप कर ले तो आप से लास्ट वाला पॉइंट कोलता है इंद्रा पॉइंट पॉइंट इंद्रा पॉइंट इंद्रा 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 सब्सक्राइब को युजा के से यह घ्र है युजा मजें से आपको युजा में परक्सय नहीं दरक्षां घ्राइब बीच में बीच में वेस्टर्ण दौस्थे नहीं to watch शूं वेस्टर्ण यह ब्लden ऌड 그때 टेह में करिए भॉटं को सुन surrendered इंडिया का सबसे सावर्वारा पॉइंट होसा है तो इस तांसे इंडिया पॉइंट इस दर्जर्ण मुस्ट पॉइंट ओप ठीक है बहुत आसारी कुछ नहीं करना है थोड़ा थोड़ा साथ अग्षान करना बाथी तो कोश्चन दिनें साथ तो आपको यह वक्सी टानों कम्प्रीट हो तुकी है सारी वक्सी कम्प्रीट हो गई है आप हम मंदे से रिविजन साथ तो सारे कोशनां से लंग लें एक बार स्पेलिंग चेक कर लें जैसे लिए मैंने बता रहा है सारी स्पेलिंग आइवेंशी की वेस्टर्ण घाटी और स सब्सक्राइब करें तो चलिए आज लें तक आप यह ना इसको कम्प्रीट कर लें और अच्छी राक्टिक में लिए आपने जिसमें लिए हैं प्रसेवा लिए हैं और लाइट करेंगें चलिए